नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Natural Gas की। Natural Gas में इस हफ्ते एक्सपायरी है और एक्सपायरी से पहले हम एक, एक इसका इस तरीके का ट्रेंड बनता हुआ देख रहे हैं कि मार्केट जो है वो ऊपर की तरफ जाना शुरू कर चुका है और कुछ ऐसे छोटे-छोटे लेवल्स हैं जहां पर ये ब्रेकआउट देता जा रहा है बार-बार। ठीक है, अभी मैं बात करता हूं कि हमने किस तरीके का पीछे का एक सेशन देखा है, उसे लेकर मैं बात करता हूं। देखिए, जो पहले का एक सेशन था उसमें मैंने आपको बताया था कि एक सौ बीस बाईस डॉलर के आसपास इसे हर बार सपोर्ट मिलता है और बिल्कुल उसी तरीके का ट्रेंड हम इस बार भी देख रहे हैं। एक्सपायरी आने से पहले पहले ये इंडिकेट कर रहा है कि इसमें जो ये अप ट्रेंड आ गया वो ये चीज़ इंडिकेट कर रही है कि मार्केट में कहीं ना कहीं एक सपोर्ट मिल चुका है और जो एक्सपायरी के होने तक भी शायद इसमें सस्टेन करेगा, क्योंकि एक ट्रेंड में चेंज आया है। जो ट्रेंड यहाँ से इस तरीके से मूव कर रहा था वो अब यहाँ से इस तरीके से मूव कर रहा है, तो ये एक चेंज देखा गया है। अब अगर ये इसे सपोर्ट बिल्कुल उसी लेवल पे मिला है जहाँ पर इससे पिछले कॉन्ट्रैक्ट्स में इसे हर बार मिला है, पहले मैं आपको वो दिखा देता हूँ। वैसे अगर आप मेरा Natural Gas पे वीडियो देखते होंगे तो मैंने अभी पिछले ये देखिए यहाँ पर इसे कितनी बार ये सपोर्ट मिला है और इस बार भी बिल्कुल वही चीज़ हुई है। यहाँ से इसे थोड़ी धीरे धीरे एक ऊपर की तरफ एक पुल बैक मिल चुका है और जिसमें इसने ऊपर के लेवल पे भी कुछ एक छोटे छोटे लेवल से उनका ब्रेकआउट दिया है और, और मार्केट अभी जो है वो एक सौ अट्ठाईस रुपये सत्तर पैसे पे ट्रेड कर रहा है। ठीक है, अभी हम बात करते हैं कि क्या पोजीशन हो सकती है, क्या लेवल्स हो सकते हैं जिन ले, जिन्हें लेकर हमें अपने ध्यान में भी रखना चाहिए। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि इसमें एक लेवल अभी फ़िलहाल के लिए है एक सौ सत्ताईस रुपये चालीस पैसे। ठीक है, अगर आपने बिल्कुल इंट्राडे के लिए कोई पोजीशन आप अगर अभी खरीदते हैं तो सिर्फ एक रुपये बीस तीस पैसे का आपका स्टॉप लॉस है और आप इसमें बाइंग की पोजीशन में एंटर कर सकते हैं। एक सौ सत्ताईस रुपये चालीस पैसे का मैं आपको स्टॉप लॉस बता रहा हूँ। ये स्टॉप लॉस लगभग लगभग इस लाइन पे कहीं पर रहेगा। ठीक है, एक तो ये मैंने आपको स्टॉप लॉस बताया। दूसरी चीज़ के, ट्रेंड के रिवर्सल के इंडिकेशन कहाँ पर आएंगे? ट्रेंड के रिवर्सल के इंडिकेशन आएंगे एक सौ पच्चीस रुपये तीस पैसे पे। यहाँ पर ट्रेंड के रिवर्सल के इंडिकेशन होंगे। एक सौ पच्चीस रुपये तीस पैसे है। लगभग आप इसे इसी इन्हीं जो ये लोज लेवल लगे हैं, मतलब इस रेंज का जो ये सपोर्ट लेवल था, बिल्कुल एंड सपोर्ट जो था ये, इसे आप सपोर्ट मा-, मानकर आप थोड़ा सा एक से दो दिन के लिए आप ट्रेड में एंटर कर सकते हैं किसी भी लेवल पे, और मार्केट जो है वो अप ट्रेंड में है।
देखिए, इस चीज़ को मैं इस, आपको इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैंने आपको एक लेवल बताया था 128.50, इस लेवल को इसने क्रॉस कर दिया है और उसके ऊपर अपने आप को काफ़ी अच्छे से काफ़ी देर तक सस्टेन भी किया है। अभी इसका करंट प्राइस है एक सौ अट्ठाईस रुपये सत्तर पैसे पे ये ट्रेड कर रही है। अभी अगर इसमें अगर ये बाइंग आती रहती है तो हम अपने इस स्टॉप लॉस को ट्रेल करके यहाँ पर ले आएंगे और फिर अगर ये और ऊपर जाता है तो फिर इसका जो ये लो लेवल लगा है इसे हम यहाँ पर कंसीडर कर लेंगे। ठीक है, अभी मैं आपको दूसरी चीज़ और ये बताता हूँ, अगर ये अप ट्रेंड कंटिन्यू रहता है तो हमें नेक्स्ट लेवल जो देखना होगा वो होगा 134.80, इसका नेक्स्ट लेवल है। उससे पहले इसे 134 के अराउंड एक रेजिस्टेंस हम देख सकते हैं कि शायद इसे एक रेजिस्टेंस मिले 134 के अराउंड। अगर वहाँ पर कुछ भी इस तरीके का ट्रेंड बनता है कि मार्केट ये ऐसे ऊपर जा रहा है और 134 पे आके ये नीचे आना शुरू हो रहा है, तो वहाँ पर उसका एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल माना जाएगा कि वहाँ पर वाकई में एक सेलिंग प्रेशर इसे फिर से देखने को मिल रहा है कि जो ट्रेडर्स हैं उन्हें लग रहा है कि 134 के ऊपर इसका आना एक ओवर प्राइस कंडीशन हो जाएगी और वहाँ पर उन्हें प्रॉफिट बुकिंग या शॉर्ट सेलिंग की, की जो पोजीशन है वो काफ़ी अच्छी लग रही है। ठीक है, ये 15 मिनट के चार्ट पे मैं आपको बता रहा था, थोड़ा टाइम फ्रेम में बढ़ा के एक घंटे की तरफ चलता हूँ। यहाँ पर मैं आपको इस चीज़ को मैं दिखाना चाह रहा था कि ये जो इसका एक एरिया था रेजिस्टेंस का, इसने यहाँ पर भी ये रेजिस्टेंस बनाने की कोशिश करी, पर इसने ओपनिंग प्राइस में ही इसे एक अच्छे से एक ब्रेकआउट दिखाया ऊपर की साइड में। हालांकि तीसरी ये कैंडल है आवरली चार्ट्स पे जो ये रेड कैंडल बन रही है, पर जो ये कैंडल्स हैं बहुत छोटी-छोटी हैं और इनिशियल ट्रेड्स की हैं, वीकली ओपनिंग है ये, यहाँ पर ये इस तरीके की, की कैंडल्स बन रही हैं। थोड़ा भी इसे एक सपोर्ट मिलेगा तो मार्केट एकदम से एक जंप दिखा सकता है, 130 का लेवल पार कर सकता है। और दूसरी चीज़ जो मैं आपको लेवल बता रहा हूँ वो है एक सौ चौंतीस रुपये अस्सी पैसे। आप इस लाइन को आप समझिए, यहाँ इसे ये ब्रेक करने में थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है। इससे पहले का कुछ ये एरिया हो सकता है जहाँ पर इसे एक रेजिस्टेंस देखने को मिले, इस एरिया में, इस एरिया को आप मान सकते हैं जहाँ पर इसे रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा। तो ये चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पर एक जो बाइंग आई है वो अगर कंटिन्यू रहती है तो किन किन लेवल्स का हमें ध्यान रखना चाहिए। और जो अब एक इसका एक सुपर रेजिस्टेंस लेवल बन चुका था वो था 141, ठीक है। वो अगर ये अपनी एक्सपायरी से पहले अगर ये ब्रेक कर देता है तो आप समझिएगा कि जो इसका नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्ट है वो बहुत ज़्यादा बुलिश हो सकता है, क्योंकि एक तरीके से ये भी हो सकता है कि ये कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर होता है 137 पे इस हफ्ते और फिर नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्ट सीधा ट्रेड करने को हमें मिल रहा है 145 के अराउंड। तो वो एक आप उसे ब्रेकआउट नहीं समझेंगे, वो एक स्विच करना होता है कॉन्ट्रैक्ट को 137 से निकल के हम 145 पे हमने एंटर किया है तो स्विच करना होता है, वो ब्रेकआउट नहीं माना जाएगा। 141 का लेवल अगर यही कॉन्ट्रैक्ट किसी वजह से अगर ये ब्रेक करता है ऊपर की साइड में तो वो एक अच्छी अच्छी सिचुएशन मानी जाएगी हमारे लिए, जो अप ट्रेंड है वो कंटिन्यू रहेगा और मार्केट जो है वो तेज़ी की तरफ बढ़ता रहेगा। तो देखिए मैंने आपको एक तो ये मैंने आपको बताया इस तरीके का ये जो चार्ट बन रहा है, हो सकता है कि ये इस लेवल को, इस लाइन को ये अपना एक मेजर सपोर्ट लेवल बना ले, क्योंकि यहाँ पर भी एक अच्छा खासा एक एक कंसोलिडेशन देखा गया था, यहाँ भी कंसोलिडेशन देखा गया, पर उस चीज़ को छोड़ते हुए इसने गैप अप ओपनिंग दिखाई और मार्केट ने यहाँ पर अभी अपना ट्रेड करना शुरू कर दिया। और हो सकता है यहाँ अभी इवनिंग से थोड़ा सा पहले तीन चार बजे तक का एक हम देख सकते हैं मोमेंटम कुछ इस तरीके का बनता है और ऊपर की तरफ ये जाना शुरू करता है। तो अगर इस तरीके का हम ट्रेंड देखेंगे तो ये एक ट्रेंड लाइन और बनती चली जाएगी इस डायरेक्शन में। क्या होता है क्या नहीं होता, अल्टीमेटली कहना यह चाहिए कि अप ट्रेंड है। लेवल्स मैंने आपको बता दिए हैं। बाइंग का आपका क्या आपने जो बाइंग कर रखी है उसमें आपको कौन से स्टॉप लॉस पे ध्यान देना है, कहाँ पर रिवर्सल है। रिवर्सल मैंने आपको बताया है कि एक सौ पच्चीस रुपये तीस पैसे पे है वो। आप इस ये जो पार्ट है इसका, इसे आप ब्रेक होते ही आप ये समझिएगा कि मार्केट जो है वो एक रिवर्सल कंडीशन में आ जाएगा और डाउन साइड की तरफ फिर से जाना शुरू कर देगा। पर जब तक ऐसा नहीं होता मार्केट में एक पुल बैक आपको दिखता रहेगा हर छोटे छोटे एक डाउन साइड पे। ये डाउन साइड आई आपको पुल बैक दिख सकता है, ये हो सकता है डाउन साइड इतनी है, यहाँ से फिर आपको पुल बैक दिखेगा और वो फिर शायद इस तरीके से कुछ ऊपर की तरफ अपना मूव करने के लिए बन सकता है। तो ये मैंने आपको एक घंटे के चार्ट पे दिखाया, अभी चार घंटे के चार्ट पे चलते हैं। यहाँ भी हम देखेंगे कि वही सेम चीज़ है, गैप अप ओपनिंग इसने दिखाई है छोटी सी। चार घंटे का चार्ट है इसलिए आपको शायद इतनी ज़्यादा ये चीज़ नज़र ना आए, पर आप यहाँ पर एक चीज़ बहुत अच्छे से समझ में आ रही है कि जो इसका ये अप ट्रेंड है, ये एक, एक इस ट्रेंड लाइन को ड्रॉ कर रहा था और ये एक्सटेंड होती हुई ऐसे जाती, पर ये जो इसने एक इस तरीके का जो एक ये पुल बैक दिखाया है, ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग इंडिकेशन बन माने जाते हैं। मान लीजिए कोई एक पर्टिकुलर स्क्रिप्ट इस एक पैरेलल लाइन के अंदर अप ट्रेंड में चल रही है इस तरीके से, और वो अगर ऊपर का जो उसका रेजिस्टेंस लेवल बार बार जहाँ पर उसे मिल रहा था वो अगर उसे ब्रेक करके ऊपर जाती है तो काफ़ी अच्छे से शूट अप कर सकती है ऊपर की साइड में। इस तरीके का कुछ कैंडलस्टिक पैटर्न पे हम देखते हैं और इस तरीके का चार्ट सिनेरियो जब बनता है तो काफ़ी एक तेज़ी के इंडिकेशन होते हैं, पर वो बनी रहेगी या नहीं बनी रहेगी, Natural Gas में किस तरीके का एक पैटर्न फॉलो होता है वो भी हमें ध्यान देना होगा कि बार बार इसमें एक सेलिंग देखी गई है ऊपर के लेवल्स में। रेंज इसकी बहुत छोटी रही है, 160 इसका बिल्कुल एक्सट्रीम लेवल है, 120 इसका बिल्कुल मिनिमम लेवल है लोअर साइड में। तो इस रेंज में इसने ट्रेड करा है और उसमें भी इसने बहुत एक फ्लेक्सिबिलिटी के साथ ट्रेड नहीं करा, बहुत ही ज़्यादा वॉलेटाइल नहीं रहा। मार्केट ने ये हाई बनाया था पिछले कॉन्ट्रैक्ट में, ये हाई बनाए इस कॉन्ट्रैक्ट का बिल्कुल ओपनिंग लेवल था, यहाँ से बिल्कुल सेलिंग देख रहे हैं। तो जो मेनली जो इस कॉन्ट्रैक्ट में रेंज रही है वो ये वाली रही है दस रुपये की। उसके बाद ये करेक्शन में लग गया, ये और एक डाउन साइड में लग गया। अब यहाँ से एक ही अप ट्रेंड दिखाने का कोशिश कर रहा है, तो रेंज काफ़ी छोटी हो सक हो चुकी है Natural Gas की। तो ये था मेरा Natural Gas पे आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहें मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।